सो गाइस आज के दिन निफ्टी फिफ्टी या फिर बैंक निफ्टी दोनों में ही हमको अच्छा खासा तेजी देखने को मिला है। अगर हम लोग निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर 1.73 परसेंट या फिर 287 पॉइंट का अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। और साथ ही साथ गाइस बैंक निफ्टी के अंदर अभी 1.62 परसेंट या फिर लगभग 600 पॉइंट का हमको अच्छा खासा तेजी बैंक निफ्टी के अंदर भी देखने को मिला है। तो क्यों आज के दिन yes bank के अंदर वन परसेंट का गिरावट देखने को मिला है, उसके ऊपर हम हम लोग का पूरा का पूरा डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को एक बार भी स्किप मत कीजिएगा अगर आप Yes bank के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो। और साथ ही साथ Yes bank के रिगार्डिंग सब कुछ अपडेट सबसे पहले हर दिन पाने के लिए जरूर हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। अगर हम लोग एक एक हफ्ते के रिटर्न की बात करें तो एक हफ्ते के अंदर Yes bank के अंदर 7.69 परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी दे दिया है, यानी कि Yes bank जैसा स्टॉक ने एक हफ्ते में 7 परसेंट का अगर तेजी देता है तो ये एक वार्निंग सिचुएशन आ जाता है। क्यों वार्निंग सिचुएशन आ जाता है वो हम लोग टेक्निकल analysis के अंदर देखेंगे। एक महीने के अंदर 14 परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम लोग एक साल के रिटर्न की बात करें, एक साल के अंदर 13 परसेंट का रिटर्न दिया है, यानी कि बहुत सारा स्टॉक से Yes bank ने बेहतर प्रदर्शन किया है। अगर हम लोग टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करें तो टेक्निकल चार्ट पैटर्न के अंदर पहले तो हमको डेली कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न पे आना होगा और डेली कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न के अंदर यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा होगा 14.75 रुपीस के आसपास ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस को पार नहीं कर पा रहा है Yes bank. पहले एक बार ट्राई किया था, उसके बाद बाउंस बैक करके फिर से नीचे आया, हमको अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है। उसके बाद गए से फिर से ट्वेंटी सेवेंथ जुलाई यानी कि पिछले दिन ट्राई किया था, उसके ऊपर नहीं जा पाया है, एक वीक बना दिया है। उसके बाद गए आज के दिन बहुत सारा लोगों का मालूम चल रहा था कि बहुत सारा लोगों का लग रहा था कि ये इस बार हमको ये अपसाइड मोमेंटम या फिर ब्रेकआउट दे दिया है Yes bank, मगर आज के दिन मार्केट अपसाइड मोमेंटम था, मगर फिर भी Yes bank के अंदर गिरावट देखने को मिला है। इसका जो पहला रीजन है, जो भी रेजिस्टेंस आता है इस लाइन के आसपास, अगर रेजिस्टेंस के आसपास अगर आता है तो हमको अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलता है, क्योंकि जितने भी लोग हायर लेवल पे खरीदा हुआ है वो लोग अच्छा खासा मोमेंटम आते ही निकल जाते हैं। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि Yes bank के अंदर अंडर परफॉर्मिंग अभी स्टॉक दिख रहा है, अच्छा खासा तेजी देखने को नहीं मिल रहा है, एवरेज परफॉर्मेंस दे रहा है Yes bank जैसा स्टॉक। और अभी मुझे जो लगता है कि क्या इसे दो बार ऑलरेडी ट्राई कर लिया है Yes bank अपसाइड मोमेंटम देने का, मगर अपसाइड मोमेंटम नहीं दे पाया है। और मुझे जो लगता है कि गाइस इस लेवल से हमको अच्छा खासा गिरावट फिर से देखने को मौका मिलेगा।
और लगभग लगभग कुछ ही दिनों के अंदर लगभग आप बोल सकते हो कि 5% के आसपास से गिरावट देखने का मौका Yes Bank के अंदर फिर से देखने को मिलेगा। लगभग 200 डे का मूविंग एवरेज के आसपास ये स्टॉक फिर से आ सकता है, ऐसा मुझे लगता है। आपका कैसा अनुमान है, आपका कैसा विचार है Yes Bank के स्टॉक के अंदर, आप ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इन फ्यूचर अगर आप Yes Bank के बारे में और भी ज़्यादा अपडेट पाना चाहते हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you so much for watching this video.